Hey guys welcome to my channel. तो आज रिज़र्व बैंक ऑफ इंडिया ने 2019 का नोटिफिकेशन का एग्ज़ाम जो 2020 में हुआ था उसका मेंस का मार्क आउट कर दिया है। मेंस का ओवरऑल कट ऑफ तो नहीं दिया है उन लोगों ने, बट मेंस का overall mark and section wise cut off official site में आ चुका है, जैसे कि आप देख सकते हो रिज़र्व बैंक ऑफ इंडिया। और ये है डिफरेंट कैटेगरीज़ के लिए कट ऑफ, डिफरेंट कैटेगरीज़ के लिए कट ऑफ। ये रीजनिंग का है, ये इंग्लिश का है, ये जीके का है, ये कंप्यूटर नॉलेज का है and this is for numerical ability. तो तो जनरल का कट ऑफ सब में फोर्टीन है, सबका कट ऑफ सेम है। एस सी एस टी के लिए इलेवन, ओ बी सी के लिए twelve and general E W S के लिए फोर्टीन है। तो आ जाता है मेरे मार्क पर। तो मैंने स्क्रीनशॉट लिया है, ये कोई फेक या कुछ नहीं है। तो मैंने अपना नाम, रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ हाइड कर दिया और I am from Bhubaneswar and category general. तो मार्क मेरा इतना है, इंग्लिश में thirty two point seven five, numerical ability maths में है fifteen point five. I screwed up this section badly. Reasoning ability में seventeen point seven five, general awareness में नाइन पॉइंट सेवन फाइव, इसमें मेरा कट ऑफ भी क्लियर नहीं हुआ। एंड कंप्यूटर नॉलेज में ट्वेंटी सेवन है एंड टोटल मेरा है one zero two point seven five marks. मैंने एक आर टी आई डाला था, आर टी आई डाला था कि मैं अभी, क्योंकि केस चल रहा था RBI के ऊपर, जैसे आप लोग सब जानते हो RbiAssistant के ऊपर। तो मैंने एक आर टी आई डाला हुआ था अपना मार्क देखने के लिए। तो मेरा मार्क मैंने ये मैंने अपना मार्क डाल जानने के लिए मैंने RBI के लिए RBI के पास आर टी आई अप्लाई किया था। तो आप देख सकते हो क्लियरली यहाँ पर मेंशन है मार्क्स, जो भी ऊपर आपको नहीं दिखा होगा तो यहाँ पर एक्यूरेटली दिखा दिख रहा होगा मार्क। एंड ये cut off, this is overall cut off, don't quote me on this, मेरे को नहीं पता ये मतलब एलपीटी के पहले वाला कट ऑफ है या एलपीटी के होने के बाद वाला कट ऑफ है, बट आप देख सकते हो मैं कितना करीब था, करीब था, but I could not clear the general awareness by how much, मतलब four point two five mark, because fourteen, fourteen है सब्जेक्ट वाइज कट ऑफ, क्योंकि यहाँ पे कैटेगरी वाइज कट ऑफ देता है। तो या दिस इज़ इट। देखते हैं RBI ऑफिशियल्स मतलब एलपीटी के बाद में कट ऑफ रिलीज़ करता है कि नहीं। तो या दिस इज़ इट, देख सकते हो RBI का स्टैम्प भी है, this is genuine marksheet. So Let's see if RbiAssistant comes or no this year. This is highly matlab, uh, one of the most prestigious job in banking uh, sector, RbiAssistant. Uh, so hope for the best, and thank you for watching this video guys. Uh, do hit the like button, and if you have any query regarding the result or anything, so kindly post it in the comment section below. I will reply to it as soon as possible. Thank you for watching this video guys. Bye.